सभी को नमस्कार दोस्तों, द हिंदू Current affairs में आपका स्वागत है। और आज हम दो तीन दिन के जो आर्टिकल है, विशेषकर आज मुझे एक ही आर्टिकल अच्छा लगा है। दो तीन दिन से आपने देखा होगा जो संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उसको लेकर कई अच्छे आर्टिकल द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस में आ रहे थे। उन सबको मिला के मैंने एक यहाँ पे अच्छे से नोट्स आपके लिए बनाए हैं, जो आपके विशेषकर मेंस का जो पेपर है G S two I R का सेक्शन, वहाँ पे ये टॉपिक कवर होता है। और इस बार ऐसा क्वेश्चन आने की संभावना है क्योंकि काफ़ी चीज़ें यहाँ पे चर्चा में रही है, या नेक्स्ट ईयर भी ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। ऑलरेडी पहले क्वेश्चन आए हैं, वो भी साथ में हम देखेंगे और कैसे हैंडल करना चाहिए ऐसे क्वेश्चन को, क्या हमारा मॉडल आंसर होना चाहिए, उस तरीके से हम आगे बढ़ने वाले हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट होगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ में इन चीज़ों को समझना। साथ में चाहो तो आप अपने शॉर्ट नोट्स बना सकते हो, अदरवाइज में जैसे ये नोट्स हैं टेलीग्राम पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर करता ही रहता हूँ, वहाँ से आप डेली वाले नोट्स से नोट्स से आप अपने जो शॉर्ट नोट्स हैं वो बना सकते हो। और साथ में जैसे एक आप लोगों की डिमांड थी कि जो अपने बहुत सारे नोट्स हैं, जैसे द हिंदू के नोट्स ही मान लो आप, या अन्य जो नोट्स हैं जैसे हंड्रेड नोट्स हैं, इनमें से बहुत सारे नोट्स ऑलरेडी आपके पास हैं, तो आप दोबारा मत परचेज करना, इनको अपडेट नहीं किया गया है। लेकिन कई विद्यार्थी ऐसे जो गाँव में रहते हैं जिनके पास फोटोकॉपी की सुविधा नहीं है, तो हम जो हमारी टीम है, ठीक है, वो आपको भेज देगी ये नोट्स। जो भी नोट्स चाहिए तो आप अपनी जो वेबसाइट है study I with D J dot O R G, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आपको जो भी नोट्स चाहिए, N C R T short notes, जो अपनी अच्छी किताबें हैं वो आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप बिल्कुल ज़रूर देख सकते हो। यहाँ पे आते अपने मूल टॉपिक पर। तो इसके अंदर जैसे क्या बताया गया है, हाल ही में जैसे एक वर्चुअल मीटिंग हुई थी, है ना, और उसकी जो अध्यक्षता है वो हम कर रहे थे, तो उसको लेकर कई सारे मुद्दे यहाँ पे चर्चा में। इधर भारत का अपना, जैसे आप इस फोटो में देखना, भारत का अपनी क्या राय इन चीज़ों को लेकर, पाकिस्तान की यहाँ पे क्या ओपिनियन है, वो चीज़ें भी चर्चा में रही है। साथ में जैसे जो क्वेश्चन आएगा ना, इसका इसका क्वेश्चन कई तरीके से आ सकता है। एक तरीका से तो यह आ सकता है कि जो SCO ऑर्गेनाइजेशन है ना, वो किस टाइप का ऑर्गेनाइजेशन है, सैनिक गुट है या मतलब एक जैसे रीजनल गुट आप जिसको बोल सकते हो, या ऐसा कई बार आता है ना, जैसे हमारे बहुत सारे ऐसे मतलब संगठन बने हुए हैं, जैसे आप सार्क की बात कर सकते हो कि कहीं ना कहीं SCO ने सार्क को क्या कर दिया है, पीछे धकेल दिया है, SCO ज़्यादा प्रासंगिक हो गया है। या कई बार SCO पर आरोप लगते हैं कि ये कहीं ना कहीं जो एंटी वेस्ट है, ठीक है, ये कहीं ना कहीं सैनिक गतिविधियों को या जो रक्षा क्षेत्र को कह सकते हैं या जो युद्ध है उनको बढ़ावा दे रहा है, ऐसे कई प्रकार के आरोप इस पर लगते हैं। तो कई सारे मुद्दे हैं जिनको जोड़कर इस आर्टिकल पर बात करेंगे और क्वेश्चन इस टाइप का ही बनेगा। तो बेसिक सब चीज़ें अभी पता होना चाहिए। प्री में ऐसा क्वेश्चन इसका फैक्चुअल आ सकता है, कौन कौन से सदस्य इसमें शामिल है, उनकी मैपिंग आपको करनी है। ये आपका आज का होमवर्क होगा कि आप जितने भी SCO मेंबर है, मैप में आपको दिखा दूंगा एक बार, और इनकी बाउंड्री किन देशों के साथ लगती है, कौन सा सागर है। एक क्वेश्चन आपका यहाँ से तैयार होता है, तो ऐसे बूंद बूंद से घड़ा भर जाएगा और मैपिंग वाले जो क्वेश्चन है आपके सही हो जाएंगे। तो अभी क्या हुआ है, हाल ही में संघाई सहयोग संगठन का जो डिजिटल अभी शिखर सम्मेलन हुआ था, और इसकी अध्यक्षता किसने की थी, हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं नरेंद्र मोदी, इन्होंने अध्यक्षता की थी। और इसमें कई सारे मुद्दों को बताया गया है। तो इसमें यह भी बताया कि जैसे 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 इसमें क्या होगा, प्रतिनिधित्व बढ़ेगा। आज आप जानते हो कि बहुत दूरी व्यवस्था है, ये थोड़ा सा आप समझ सकते हो, कई बार ऐसा होता है ना कि यूनिपोलर या बाईपोलर या मल्टीपोलर। जैसे आज का युग क्या है, मल्टीपोलर का है। जैसे अपन बात करते हैं 1945 के बाद की, जहाँ सेकेंड वर्ल्ड वार एंड होता है, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वार एंड होता है, उसके बाद का जो विश्व है दो गुटों में बढ़ जाता है, आप इसको बाईपोलर कह सकते हो, ठीक है। तो जैसे एक गुट का नेतृत्व कौन करता है, यूएसए, जिससे इसका नाटो है अभी भी है, और एक का है यूएसएसआर, जिसका मुख्य रूप से जो गुट था वार्सा, जो बाद में 1999 के आस 1991 के आसपास जब यूएसएसआर का पतन होता है उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के आसपास, तब ये समाप्त हो जाता है। लेकिन नाटो अभी भी बना हुआ है। आपने कई बार नाटो की जो खबरें देखी होगी, किस प्रकार चीज़ें आगे बढ़ती है। तो आप कह सकते हो कि जैसे आप अभी एससीओ को ऐसा भी बता सकते हो कि वार्सा का अगला विस्तार है, कई ऐसा आरोप लगाते हैं इस पर, ठीक है, वो सब चीज़ें अपनी है, अपनी ओपिनियन है, अपनी जो चीज़ें चलती रहती है उनको आप बता सकते हो। तो जैसे 1945 से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक का जो था द्विध्रुव है, आप द्विध्रुव इसको बोल सकते हो, ठीक है, जहाँ पर दो गुट प्रमुख रूप से थे, एक आप कह सकते हो पूंजीपतियों का, एक दूसरा साम्यवादियों का, जिसका नेतृत्व कौन करता है, एक का यूएसए और दूसरे का करता है यूएसएसआर। ऐसा चल रहा था। लेकिन जैसे ही यूएसएसआर का पतन होता है तो एक समय ऐसा आया था कि केवल वहाँ पे एक ध्रुव है, मतलब यूएसए मजबूत था। लेकिन आप ये कह सकते हो 2001 के बाद में, 2001 के बाद में जैसे जैसे आर्थिक युग और तकनीकी युग आगे बढ़ा है ना, तो आज केवल यूएसए अकेला नहीं है, आप भारत भी कह सकते हो, आप भारत भी एक महाशक्ति बन रहा है, या भारत का भी अपना एक वर्चस्व है, चीन आगे जा रहा है, जापान का भी अपना है, रूस भी है, ऐसे बहुत सारे मल्टीपोलर कह सकते हो आप, बहुत सारे देश इसमें आगे बढ़ रहे हैं। तो ये छोटी छोटी जो आईआर की शब्दावलियाँ होती है, इनको आप ज़रूर देखते रहना, कई बार न्यूज़ में आती है। इतना काफ़ी आप कंटेंट आईआर का आप न्यूज़पेपर कवर कर लेते हो तो मतलब जो दो या तीन क्वेश्चन आते हैं आईआर के, ईजिली कवर कर लोगे, बहुत अच्छे से कवर कर लोगे। इसके लिए कोई कोचिंग नहीं, कोई फालतू के वीडियो नहीं, या कोई मोटी मोटी किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं है, इतना काफ़ी होता है। डेली आप आईआर के आप आर्टिकल देखते रहना, ठीक है, कोई डिबेट हो यूट्यूब पर वो थोड़ा बहुत देख सकते हो, बाकी इससे काम बन जाएगा। तो जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है कि इसमें कि इसका प्रतिनिधित्व बढ़ता है, जैसे अभी ईरान को इसमें शामिल किया गया है, तो ऐसे रीजनल क्षेत्र पर हम हमारे जैसे ग्रुप में शामिल होते हैं, वैश्विक शांति और हितों के लिए जब काम करते हैं तो इससे फ़र्क पड़ता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे चर्चा में थी, ठीक है। और जैसे अभी क्या हुआ है, नौ, इसमें टोटल सदस्य कितने हो गए, ईरान को शामिल करने के बाद में नौ सदस्य हो गए हैं। ये प्रीलिम्स के फैक्ट है जो आपके काम आने वाले हैं, तो इसका इससे भी बहुत फ़ायदा मिला है। साथ में जैसे यहाँ पे कुछ और भी चीज़ें थी सम्मेलन के दौरान, काफ़ी चीज़ें चर्चा में रही थी, विशेषकर जैसे भारत ने एक तो पाकिस्तान के मुद्दे को लेकर बार बार कहा है, जैसे किस प्रकार पाकिस्तान जो आतंकवादी है उनको फंडिंग या सपोर्ट करता है, या चीन के माध्यम से जैसे जो हमारा आप कह सकते हो पीओके जो क्षेत्र है हमारा ठीक है, उसमें चीन और पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक जो रोड है, बेल्ट है, उसकी भी भारत ने कई बार आलोचना की है। इससे भी कहीं ना कहीं जो हमारे राष्ट्रीय मुद्दे या संप्रभुता, अखंडता है, उनका हनन होता है। तो भारत ने अपने मुद्दों को भी यहाँ पे रखा है। ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म आप कह सकते हो कि हम, हमारी जो भी चिंताएँ समस्याएँ हैं, हम इस प्लेटफॉर्म पर रख सकते हैं। और यहाँ पर वो सदस्य भी शामिल है, जैसे पाकिस्तान के साथ जो समस्या है, चीन भी इसमें शामिल है। तो कहीं ना कहीं जो वार्ता बढ़ेगी ना, संवाद बढ़ेगा, कैसे हम अपने मुद्दों को रख के संवाद के माध्यम से, वार्ता के माध्यम से इनको सुलझा सकते हैं। तो आप इस प्लेटफॉर्म को एक अच्छा प्लेटफॉर्म कह सकते हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और भी बहुत सारे मुद्दे, अलग अलग मुद्दे, कई सारे आर्टिकल को आज मैंने मिक्स कर दिया यहाँ पे। तीन चार आर्टिकल थे, इंडियन एक्सप्रेस में भी था, दो तीन हिंदू में भी आ गए थे, तो उन सबको मिला के ये प्रेजेंट किया गया है। ठीक है, तो जैसे इसमें कहा भी है हमारे जो प्रधानमंत्री जी उन्होंने कहा है कि सीमा पर आतंकवाद के लिए पाकिस्तान और संप्रभु सीमाओं का सम्मान नहीं करने के लिए, जैसे विशेषकर जो सीबीसी का कॉरिडोर है, चीन पाकिस्तान जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है, इसको लेकर भी कई बार क्वेश्चन आए, इन पर भी निशाना साधा या आप कह सकते हो अपनी बात रखी है। ठीक है, तो SCO ग्रुप में भी कितने देश शामिल है? नौ देश शामिल है, ये भी आपके लिए फैक्ट है। कौन कौन से देश शामिल है? चीन, भारत, ईरान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान, और अभी ईरान शामिल हो गया लेटेस्ट। तो नौ सदस्य देश हो गए हैं, कुछ सदस्य ऑब्जर्वर राष्ट्र भी है। ठीक है, तो जैसे ये मैप है, अभी इसको आप शामिल कर सकते हो, जैसे यहाँ पे पाकिस्तान है, ईरान को भी आप शामिल कर सकते हो। ठीक है, अफगानिस्तान अभी नहीं है। और आप इनमें से बताना यहाँ पे कौन सी कंट्री है, इनमें आप मध्य एशियाई जो राष्ट्र है, कजाकिस्तान, ये जो किर्गिस्तान, इनके इनके पास एक कंट्री है जो इसमें शामिल नहीं है SCO में। ये comment करके बताना कौन सा ऐसा देश है जो SCO में शामिल नहीं है। क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि थोड़ा सा ये होमवर्क कर लोगे ना तो मैपिंग वाले जो क्वेश्चन आते हैं, जैसे यहाँ पे कैस्पियन सागर है, उनकी सीमा किन के साथ लगती है, अरल सागर वाले क्वेश्चन कितनी बार आ चुके हैं, यहाँ पे बैकाल झील है, थोड़ा मैपिंग कर लेना, इससे बहुत फ़ायदा होगा। तो प्री में कैसे क्वेश्चन आते हैं आपको ये पता है, मैपिंग के क्वेश्चन आते हैं, किन देशों की सीमा किन के साथ लगती है, कौन से कुछ किस ग्रुप में शामिल है, कहाँ पे कौन सा सागर किस देश की सीमा मिलती है, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो इनको आप जरूर देखते देखते चलना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें चर्चा में रहती है, जैसे एक तो आप कह सकते हो नई नई दिल्ली घोषणा पत्र, उसमें क्या चीज़ों को बताया गया है, विशेषकर जैसे कैसे हम कट्टरपंथी या जो आतंकवादी चीज़ें हैं उनसे मुकाबला करेंगे, या आप कह सकते हो कि जैसे भारत क्या डिजिटल भुगतान में बहुत अच्छा है, यूपीआई की भारत की काफ़ी तारीफ की जा रही है, तो भारत अपना अनुभव इनके साथ साझा कर सकता है। तो आप कह सकते हो जो डिजिटल क्रांति है या आर्थिक जो युग है उसमें किस प्रकार भारत अपने अनुभव को इस प्लेटफॉर्म पर साझा कर सकता है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना तो उसको केवल एक डिफेंस के तरीके से लिखने की कोशिश मत करना, उसमें आपको मल्टी डायमेंशन अप्रोच से लिखना है। कैसे आपको आर्थिक चीज़ों पर बात करनी है, सामरिक चीज़ों पर बात करनी है, शांति की बात करनी है, राष्ट्रीय एकता अखंडता इनकी बात करनी है, डिफेंस की भी बात करनी है, नो डाउट कोई दिक्कत नहीं इसमें। क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि जैसे कई बार वेस्ट पर आरोप लगते हैं कि वेस्ट अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए या अपनी विचारधारा को थोपने के लिए कई सारे देशों में ऐसे भू राजनीतिक संबंधों को आगे बढ़ाता है, उसी तरह से ये ग्रुप भी काम आएगा इन चीज़ों में। तो जब आगे कई ऐसी घटना घटेगी तो कहीं ना कहीं इस गुट का एक बड़ा रोल बढ़ेगा, ठीक है। तो इसमें साथ में ये भी है कि जैसे यूएसए ने क्या किया था एक बार लास्ट टाइम रूस और ईरान पर कई प्रकार के आर्थिक प्रतिबंध लगाए थे, तो ये ग्रुप उसमें काम आता है कि ऐसा नहीं है हम इन चीज़ों में शामिल नहीं होंगे। भारत ने भी अपनी बताया कि हम अपनी स्वतंत्र विदेश नीति का पालन करते हैं, तो हम केवल यूएस के कहने से ऐसा नहीं करने वाले। हमारे जो रिलेशन है बिल्कुल हम एक स्वतंत्र राष्ट्र है, हमारी स्वतंत्र विदेश नीति है, तो उसके हिसाब से हम बनाएंगे, जैसे हमारे नेशनल इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हो सके उसके हिसाब से हम किसी भी देश के साथ अपने रिलेशन बनाने वाले हैं, ठीक है। बहुत सारे मुद्दे इसमें काफ़ी बता दिए गए हैं यहाँ पे, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसके अलावा देखो यहाँ पे स्लाइड जो है ना ये Hindi English में दोनों एज it is रखी गई है ताकि है ना जैसे कई बार Hindi अनुवाद थोड़ा सा जटिल होता है नो डाउट, क्योंकि जैसे मैं भी Hindi अनुवाद कई प्रकार के जैसे ऐप है उनका इस्तेमाल करता हूँ, साथ में अपना भी जो है कि इसमें हाँ ये सही होना चाहिए, तो Hindi अनुवाद दो तीन तरीके से किया जाता है ना। तो जैसे आप लोग Hindi अनुवाद करने बैठोगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको सामना करना पड़ेगा। मेरे पास कुछ पेड ऐप है क्योंकि पढ़ाने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ता है, एम एस ऑफिस का सहारा लेना पड़ता है, तो ऐसी चीज़ों से ये अनुवाद करता हूँ। तो ये Hindi English इसलिए साथ रखता हूँ कि कई बच्चे कहते हैं कि सर हमें केवल Hindi वाली स्लाइड दे दो, तो वो आपके लिए नुकसान हो जाएगा। इसलिए मैं जो अपने हिंदू के NOTES मिलेंगे, जैसे आपको अपनी वेबसाइट पर पीडी सिंगल PDF मिल सकती है मंथली वाली, या अपनी दूसरी वेबसाइट है उस पर PRINT FORM में भी आजकल मिलने लगा है, तो वहाँ पे दोनों एक साथ आएंगे ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं आए पढ़ने में। और यही समझना है, पढ़ना है। और मैं जो आर्टिकल है, जो एडिटोरियल होता है, उसकी मूल भावना को कभी चेंज नहीं करता हूँ, एज it is उसी के दृष्टिकोण से देता हूँ ताकि आप खुद भी इनको पढ़ो तो मतलब अपनी एक सोच बना पाओ, अपनी एक ओपिनियन बना पाओ, ठीक है। आगे देखते हैं इसमें, तो इसमें कई सारे मुद्दे हैं, जैसे आप कह सकते हो कि एक अच्छा है प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप इन चीज़ों के बारे में बात कर सकते हो। और जैसे इससे फ़ायदा भी होता है, बहुत सारा फ़ायदा होता है कि ये डायलॉग हाईलाइट किया बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जैसे कोई ऐसे लिख रहे हो, आईआर का कोई आता है कभी कभी, और या आप जीएस में कुछ लिख रहे हो कहीं, या कहीं भी अच्छी जगह लिख रहे हो, तो ये देखो कितना अच्छा वाक्य है। बेहतर कनेक्टिविटी ना केवल आपसी व्यापार को बढ़ाती है बल्कि आपसी विश्वास को भी बढ़ावा देती है, ठीक है। कितना अच्छा वाक्य है, ये वाक्य नोट कर लो, तुरंत डायरी में नोट कर लो कि हाँ ऐसे वाक्य को हम इस्तेमाल करेंगे कहीं अच्छे कीवर्ड के रूप में, उसको हाईलाइट करेंगे बाद में। और जैसे इसमें इससे फ़ायदा भी है कि जैसे जितने भी राष्ट्र हैं आपस में एक दूसरे का सम्मान करते हैं, राष्ट्रीय संप्रभुता, क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करते हैं, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है इन चीज़ों को लेकर, ठीक है। तो बेटर कनेक्टिविटी बहुत अच्छा वाक्य मुझे देखने को मिला है। और इन चीज़ों से फ़ायदा भी होता है, जैसे ऐसे गुट क्या करते हैं, इससे कहीं ना कहीं क्षेत्रीय जो संप्रभुता है किसी भी देश के आप जानते हो क्षेत्रीय अखंडता संप्रभुता बहुत मायने रखती है। और जो क्वेश्चन आया था 2021 के एग्जाम में क्वेश्चन आया था, SCO के लक्ष्य उद्देश्यों का विश्लेषणात्मक परीक्षण कीजिए, भारत के लिए इसका क्या महत्व है। देखो ये आर्टिकल जो हमने ऊपर चर्चा में किया है, इससे आपका काम बन जाएगा कि एक तो SCO का लक्ष्य क्या है, अभी नीचे वाला आर्टिकल एक और है वो आपको इसको बता देगा इसके लक्ष्य उद्देश्य क्या है। यदि आपको नहीं भी आए, जनरल वे में आपने कोई आर्टिकल पढ़ रखा हो, आपने एज it is नहीं तैयार कर रखा हो, तो जो भी हम आर्टिकल पढ़ते हैं नॉर्मल वे में लिख सकते हैं SCO का क्या उद्देश्य है।
आप जान सकते हो। विशेषकर आजकल कितने मुद्दे हैं, जलवायु परिवर्तन के मुद्दे हैं, मानवाधिकारों के मुद्दे हैं, आर्थिक व्यापार, ट्रेड, कनेक्टिविटी, सब इनके मुद्दे हैं, उन मुद्दों को आप साथ में लिख सकते हो। वैसे रीजनल रीजनल चीज़ों को भी आप ज़्यादा यहाँ पे फोकस करना, क्योंकि आप ये कह सकते हो एक रीजनल ग्रुप है, आसपास के जो क्षेत्र है उनको मिलाकर आप इन संगठन को बता सकते हो ना, और बाकी आगे आप मिल जाएगा। और भारत के लिए क्या महत्व है, भारत के लिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपके लिए तो बहुत <clears throat> बहुत फ़ायदा ओपन एंडेड है कि इन चीज़ों में क्या लिखोगे। जैसे इसमें कितने आयाम हो सकते हैं, जैसे इसके क्वेश्चन के कितने आयाम हैं, एक तो है SCO के लक्ष्य और उद्देश्य, एक आयाम तो ये हो गया। दूसरा इसका विश्लेषणात्मक परीक्षण करना है, यानी आपको पक्ष विपक्ष दोनों लिखने हैं। एक इसका आयाम है भारत के लिए इसका महत्व है। देखो ये कितना अच्छा लग रहा है, इसको थोड़ा सा तोड़ते हैं, लिखने का प्रयास करते हैं कि यदि मैं इसको लिखता तो कैसे लिखता। तो जैसे ये है ढाई सौ वर्ड में है, ढाई सौ वर्ड में इसके, इसका मतलब हमारे पास तीन पेज वहाँ पे है। UPSC की मेंस के एग्जाम में आपके पास तीन पेज खाली मिलेंगे, ठीक है। वक्त पूरा हो, अच्छा हो, आप स्पीड आपकी फास्ट हो, तीनों पेज को भर, भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ पे वर्ड काउंट नहीं करेंगे। इनको लेकर भ्रांति मत पालना कि डेढ़ सौ वर्ड वाला डेढ़ सौ में लिखे हैं, ढाई सौ वाला ढाई सौ वर्ड में होना चाहिए, गिनने बैठ जाओ, वो मत करना। नॉर्मली होता है, जैसे मैंने चार मेंस लिखे हैं तो कभी भी वर्ड काउंट नहीं किए, बस ये है कि तीन पेज है तो यदि फास्ट स्पीड अच्छी चल रही है तो तीनों पेज भर देंगे। और हमें ये लगता है कि यार घर पर रह के प्रैक्टिस करते हैं हम, हमारे कुछ कुछ लास्ट में छूटते हैं तो हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा लास्ट में खाली छोड़ देंगे और क्या, और ढाई पेज में लिखने की कोशिश करेंगे। तो एस को लक्ष्य क्या है, तो जैसे ये क्वेश्चन आया है तो या तो जैसे अभी 2023 में ये क्वेश्चन आता तो इसको ऐसे ऐसे लिखते कि हाल ही में जो SCO की लेटेस्ट जो वर्चुअल समिट हुआ है, भारत ने उसकी वो कह सकते हो अध्यक्षता की है और उसमें कई चीज़ें निकल कर आई है, जैसे नई दिल्ली घोषणा जो अभी हम, हमने देखा वो तो लेटेस्ट हैपनिंग आपने बता दिया इंट्रोडक्शन में। और यदि पुराना होता, लेटेस्ट हैपनिंग आपको नहीं याद हो तो एससी के बारे में बता दो कि एससी क्या है, नौ जो क्षेत्रीय आपस में जो जिनकी सीमाएँ लगती है, या आप कह सकते हो विशेषकर मध्य एशिया, दक्षिण एशिया के जो देश है वो इसमें शामिल है। जैसे हाल ही में ईरान को शामिल किया या भारत ऐसे जोड़ के SCO का एक दो तीन लाइन के अंदर बढ़िया सा इंट्रोडक्शन लिख दिया, फैक्चुअल टाइप का लिख सकते हो या करंट हैपनिंग है उसको लेकर लिख सकते हो, ठीक है। पहला शर्त ये है कि अच्छा इंट्रोडक्शन होना चाहिए, रोचक होना चाहिए, बढ़िया से होना चाहिए, डाटा वाटा ये कुछ लिखते हो तो बहुत बढ़िया बात है, ठीक है, ये हो गया। दूसरा क्या है, अब हेडिंग तुरंत दे दो कि SCO के क्या है, जो SCO के लक्ष्य और उद्देश्य क्या है, इसकी हेडिंग यही देनी है, लक्ष्य व उद्देश्य क्या है इसके, ठीक है, उद्देश्य लिख दिया, इसको अंडरलाइन कर दी। तो एग्जामिनर क्या देखेगा, सीधा ये देखेगा कि आपने इस, इस आयाम को पूरा किया नहीं किया, आपने हेडिंग दे दी। अब आपके पास क्या होना चाहिए, इस, इसके लक्ष्य क्या है, आप ये कह सकते हो जो क्षेत्रीय अखंडता है, क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता की रक्षा, बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से आप लिख सकते हो। एग्जाम्पल देखिए बता दो, कुछ कुछ भी एग्जाम्पल आपको याद हो, इस रूस भारत इनका कुछ भी याद हो या सकते हो। क्षेत्रीय कनेक्टिविटी, या आप कह सकते हो उत्तर दक्षिण में कनेक्टिविटी बढ़ावा देना, आपसी जो देश है जिनका, इसका एग्जाम्पल दे सकते हो, भारत का चाबहार या जो और चीज़ें उनको देकर बता सकते हो। और क्या कर सकते हो, व्यापार, व्यापार को बढ़ावा। अब एग्जाम्पल देके बताओ कि भारत और रूस का व्यापार कैसा है, कैसे यदि इनके संबंध अच्छे होते हैं आपस में तो वो बता सकते हो। भू राजनीतिक, भू राजनीतिक संबंध बता सकते हो कैसे कि कैसे मतलब इन मुद्दों को सुलझा सकते हो, भारत और चीन के, भारत और पाकिस्तान के इन मुद्दों को कैसे सुलझा सकते हो। या जैसे जो वेस्ट फ्रंट है, यदि इन क्षेत्र में आके कुछ अपने भू राजनीतिक गेम खेलने की कोशिश करता है तो ये उसको प्रतिस्थापित कर सकते हैं, तो इसके अंदर फिर अगला आयाम आ जाएगा डिफेंस के दृष्टिकोण से। ऐसे करके मतलब इनका उद्देश्य क्या है, तो आप कह सकते हो कई सारे ऐसे हैं मतलब जो मैं कहना चाह रहा हूँ आपको। अभी तो जैसे मैं आपको छोटा सा एक बताने की कोशिश कर रहा हूँ कैसे लिखना चाहिए, तो एक आयाम तो अपना पूरा हो गया, और भी हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है। दूसरा इसमें क्या करें, विश्लेषणात्मक इसका परीक्षण करना है। तो चलो ये तो इसके जो उसके लिखे हुए हैं गाइडलाइन में, ऐसे को आप देखोगे अभी नीचे एक आर्टिकल और है, उसमें लिखा हुआ है कि उसके क्या लक्ष्य उद्देश्य हैं, वो मोटा मोटी जो उन्होंने बता रखे हैं वो हमने लिख दिए, ठीक है, ये उन्होंने बता दिया। अब विश्लेषणात्मक का मतलब एक पक्ष तो हमने इसका बता दिया, इसके लक्ष्य उद्देश्य क्या है, ठीक है। या ऐसे कर सकते हो इसको आप, जो एस है, एस जो संगठन है उसका पक्ष और विपक्ष में कुछ लिख सकते हो आप, चाहो तो पक्ष और विपक्ष में लिख सकते हो, ठीक है। तो वैसे पक्ष में यहाँ पे आ गया था हालांकि, तो पक्ष में लिख दिया, लेकिन आप चाहो तो यहाँ पे आप ना ये आयाम भी बना सकते हो। अभी जो सोच रहा हूँ कई प्रकार के मॉडल आंसर हो सकते हैं, जैसे इसका आप आलोचनात्मक परीक्षण कर सकते हो यहाँ पे, जैसे आलोचना भी कर सकते हो, तो इसमें ये लगा सकते हो कि जो वेस्ट है वो आरोप लगाता है कि ये भी एक क्या है, कहीं ना कहीं एक सैनिक गुट बनता जा रहा है स्थानीय क्षेत्र का, ठीक है, ये आरोप लगा सकते हो। दूसरा ये लगा सकते हो जैसे अभी रूस और यूक्रेन में युद्ध युद्ध हो रहा है, तो कहीं ना कहीं मानवाधिकार का इनका सबका जो शांति उसके खिलाफ है, तो कहीं ना कहीं ये गुट जैसे विशेषकर चीन ने किस प्रकार रूस का यहाँ पे समर्थन किया है, ठीक है, तो इससे क्या होगा, कहीं ना कहीं आने वाले वक्त में युद्ध या संघर्ष ऐसे बढ़ सकते हैं, तो ये, ये आलोचनात्मक पक्ष भी आप लिख सकते हो इसका, ठीक है। अब है ना इंपॉर्टेंट क्या है, भारत के लिए इसका क्या महत्व है, भारत के लिए इसका क्या महत्व है, कई महत्व है। ये जो अभी हम बात कर रहे थे ना, भारत के लिए बहुत महत्व है। एक तो क्या लिखोगे, वही बात है यहाँ पे जो संप्रभुता है, मतलब संप्रभुता अखंडता का लिख सकते हो। दूसरा लिख सकते हो जैसे संवाद, संवाद प्लेटफॉर्म हो गया, कैसे चीन और पाकिस्तान के साथ कैसे हम अपने रिलेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। जैसे 2014 के बाद में भारत और पाकिस्तान के संबंध उतने अच्छे नहीं है हर एक दृष्टिकोण से, तो उसके लिए हमारे पास प्लेटफॉर्म है, एग्जाम्पल देके बता दिया। कनेक्टिविटी, विशेषकर मध्य एशिया में कैसे कनेक्टिविटी बढ़ेगी भारत की, इसमें एग्जाम्पल क्या दोगे, चाबहार जो है, चाबहार से जो एक है इंटरनेशनल जो नॉर्थ साउथ साउथ कॉरिडोर है, इसमें कनेक्टिविटी बढ़ेगी। इससे फ़ायदा क्या होगा, जो चीन का जो है ना वन बेल्ट वन रोड, वो जो one belt one road option है, उसका कहीं ना कहीं हम प्रतिस्थापित कर सकते हैं या उसके पैरेलल हम कंपटीशन पैदा कर सकते हैं, ये कर सकते हो। भू राजनीतिक लिख सकते हो, ठीक है, बहुत सारे ऐसे, मैं आप अभी देख रहे हो ना कैसे व्यापार और शांति, तकनीकी, तकनीकी में आप कैसे लिख सकते हो कि जैसे भारत का यूपीआई जो है, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, अपनी जो टेक्नोलॉजी अनुभव इनके साथ साझा करेंगे, तो हो सकता है भारत का सेवा सेक्टर यहाँ से कुछ ग्रो कर जाए, जो हम सप्लाई करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, उससे फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। ऐसे करके भारत का भी आपने महत्व बता दिया। देखो ये तीन पेज है, कम पड़ गए <laughs> ठीक है लिखते लिखते, लेकिन एक चीज़ आपने नोटिस की होगी, मैंने क्वेश्चन की जो पूछा गया ना वो नहीं छोड़ा, लक्ष्य और उद्देश्य क्या है वो पहले आयाम लगा दिया, हाईलाइट कर दिया यहाँ पे, ठीक है, उसका फिर आलोचनात्मक परीक्षण कर दिया थोड़ा सा, या पक्ष विपक्ष करके भी लिख सकते थे थोड़ा सा, ऐसा हो सकता है, अभी सोच पा रहा हूँ। एक है भारत के लिए महत्व है ना, और एक मुझे अभी याद आ रहा है कि इसमें यार एक मैप बन सकता था, बढ़िया वाला मैप बन सकता था आराम से। कैसे मैप बनता, जैसे अभी अब सोच पा रहा हूँ, यही तो होता है कि घर पे बैठ के प्रैक्टिस कर लेना तो आपकी आइडिया है ना, फिर कागज़ भी उतर जाएंगे। जैसे अभी कैसे कर सकते हैं, अफ्रीका वाला जो क्षेत्र है उसको बना के यहाँ पे, जैसे इंडिया हो गया, यहाँ पे, यहाँ पे एशिया करके आप बना सकते हो, इधर यूरोप बना दिया आपने और यहाँ पे हो गया, ठीक है, ऐसे करके। तो यहाँ पे आप जैसे ये जो क्षेत्र है, मतलब आप ये जानते हो ना, SCO वाले क्षेत्र हो गए सब आ गए इसमें, यहाँ पे चीन आ गया, भारत आ गया, यहाँ पे अभी पाकिस्तान आ गया और ईरान भी अब शामिल हो गया, इधर मध्य एशिया वाले ये राष्ट्र हैं ही रूस के साथ में। तो ये मैप बना के ऐसे, तो फिर यहाँ से हम दिखा सकते हैं चाबहार से लेकर फिर जो I N S T C को जोड़ के इधर सी पी सी उसका है, ओ बी आर उधर आ रहा है, तो ऐसे करके मतलब अच्छा सा मैप पीस में बना सकते हैं। ये फ़र्क पड़ता है थोड़ा सा वैल्यूडेशन का। तो ये one of the best answer आपका हो जाएगा। और ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज चाहिए, आपको सामान्य दृष्टिकोण चाहिए, थोड़ा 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 जोड़ते जोड़ते आप अच्छा आंसर यहाँ पे तैयार कर सकते हो। तो यदि ये मॉडल आंसर का तरीका आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, comment करके एटलीस्ट बता सकते हो कि मज़ा आया कि हमने यहाँ से कुछ सीखा है आज, है ना। और यही तरीका अच्छा है मेरे हिसाब से, थोड़ा थोड़ा सीखते चलो। तो आगे बढ़ते हैं, इसका सेकंड आर्टिकल आया था वो पढ़ते हैं हम। तो इसके बारे में डिटेल थी कि SCO का क्या महत्व है, कब इसकी स्थापना हुई थी, क्या क्या इसमें चल रहा था, उसके बारे में दिया गया है। जैसे विशेषकर इसकी शुरुआत जो हुई थी पहले संघाई जो फाइव है उससे हुई थी। और जैसे आप कह सकते हो कि जैसे इसमें कौन सदस्य थे पहले, रूस, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान थे। पहले ये अपने जो सीमाएं, सीमाओं को विवाद है, उनके जो भी मुद्दे थे उनको सुलझाने के लिए संघाई फाइव पहले बनाया था। और आप ये भी कह सकते हो कि नाइनटीन नाइन्टी वन के बाद में जैसे यूएसएसआर का पतन हुआ था, आप ऐसा भी कह सकते हो कि कहीं ना कहीं रूस भी ये चाहता था कि उनका कोई यहाँ पे एक संगठन बने, उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। भारत के दृष्टिकोण से आप कह सकते हो कि हम एक संपूर्ण राष्ट्र हैं, एक स्वतंत्र विदेश नीति का फॉलो करते हैं। तो ना केवल हम यहाँ रूस के साथ है बल्कि क्वाड में किसके साथ है, यूएसए के साथ भी है, ठीक है। ऐसा करके आप अपने थोड़ा तार्किक विश्लेषण करते हो ना आंसर में, तो उसका फ़र्क पड़ता है थोड़ा सा, ठीक है। तो ये इसकी थोड़ी सी जानकारी थी। तो 2001 में जो संघाई फाइव है उसमें उज्बेकिस्तान शामिल हुआ, उसके बाद में भारत और पाकिस्तान शामिल हुए, और अभी कौन शामिल हुआ है, लेटेस्ट ईरान शामिल हुआ है। तो ये थोड़ा फैक्चुअल नॉलेज है जो आपके कहाँ काम आ सकता है, प्रीलिम्स में काम आ सकता है। इसके अलावा जैसे अभी क्वेश्चन क्या आया था, इसके लक्ष्य क्या है, ठीक है, यही एकदम गोल आया था। तो इसमें क्या है, एक तो आपसी जो विश्वास है और जो नेबरहुड की भावना है उसको बढ़ाना, राजनीति, व्यापार, अर्थव्यवस्था, अनुसंधान, ये मैंने कीवर्ड में दे दिया ताकि जैसे ऊपर वाला मॉडल आंसर है ना आपको मिल जाए यहाँ पे, ठीक है। अच्छे ऐसे भी लिख सकते हो आप, जब आप मॉडल आंसर लिखते हो तो ऐसे पॉइंट बना के लिख सकते हो आराम से, अच्छे अच्छे वर्ड को हाईलाइट करते जाना। तो म्यूचुअल ट्रस्ट बढ़ाना, आपस में जो नेबरहुड है या प्यार की बातें हैं, विश्वास की बातें हैं, उनको आगे बढ़ाना।
व्यापार को कैसे बढ़ा सकते हैं, अर्थव्यवस्था को, अनुसंधान कैसे कर सकते हैं, ठीक है, वो हो गया। इसके अलावा क्षेत्रीय क्षेत्रीय स्तर पर क्या शांति, सुरक्षा, स्थिरता को बढ़ावा देना, ठीक है, आपस में मिलकर काम करना, जॉइंट एफर्ट के साथ काम करना, समस्याओं से निपटना, चाहे आतंकवाद की समस्या हो या क्लाइमेट की समस्या हो या मानवाधिकार के उल्लंघन के मुद्दे हो, उनको भी आप आराम से बता सकते हो। देखो आपके पास वहाँ ज़्यादा स्कोप नहीं है, आप सोच रहे हो बहुत ज़्यादा पॉइंट लिख दोगे, इतना स्कोप ही नहीं होता, आपके पास टाइम कम होगा, स्पेस भी कम होगा। और इसके अलावा जैसे लोकतांत्रिक निष्पक्ष, ये इसका मतलब उद्देश्य और लक्ष्य है, ठीक है, वो उस क्वेश्चन की डिमांड पूरी कर रहा है एकदम जो ऊपर हमने बात की थी। इसके अलावा क्या एससीओ जो हमारी आपसी जो द्वीपक द्विपक्षीय मुद्दे उनको निपटा सकता है? तो यदि हम जैसे भारत और चीन, भारत पाकिस्तान के यदि मुद्दों को देखें तो अभी उतनी सफलता नहीं मिली है, लेकिन कम से कम एक ऐसा प्लेटफॉर्म तो ना जहाँ पर पाकिस्तान और चीन साथ में है, तो आने वाले वक्त में हम डायलॉग को बढ़ा सकते हैं, तो वहाँ पर इसकी हम कह सकते हैं बड़ी भूमिका है, ठीक है। इसके अलावा जैसे ईरान का शामिल होना क्यों महत्वपूर्ण है, आप जानते हो कि भारत ऑलरेडी जैसे जो अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा है, ये हम कई बार इसको चर्चा में कर चुके हैं। इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ जो ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है, ये भारत को आप कह सकते हो ईरान से अफगानिस्तान से उसे होते हुए मध्य एशिया, रूस और वहाँ यूरोप तक जाने वाला है, तो ये भारत का, भारत भी इसमें शामिल आप जानते हो। तो जैसे चाबहार का हमने काफ़ी वहाँ डेवलपमेंट किया है, कई हमारा निवेश वहाँ पे, तो कनेक्टिविटी बढ़ा बढ़ावा देने के लिए अच्छा मौका है कि ईरान का इसमें शामिल होना बहुत अच्छी बात है, आप कह सकते हो। कई सारे मुद्दे भी इसमें बताए गए हैं। तो ये आर्टिकल था दो तीन दिन का, बहुत अच्छा लगा। यदि ऐसा क्वेश्चन एस को आया आपकी मेंस के एग्जाम में, तो जो इस वीडियो को देख रहा है उसका मतलब गलत नहीं हो, गलत क्या मतलब बहुत अच्छे मार्क्स लेके आएगा। मेंस में गलत सही कुछ नहीं होता, आपके एक्सप्रेशन होता है, आपका लिखने का तरीका होता है कि आप टू दी पॉइंट क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से लिखते हो, आंसर का स्ट्रक्चर आपका बढ़िया होता है, अच्छे अच्छे एग्जाम्पल होते हैं, हाईलाइट करते हो चीज़ों को, ठीक है। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, comment करके बता सकते हो। साथ में जो हमने वेबसाइट की चर्चा की है, कुछ नोट्स आप घर बैठे उनको मंगा सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद।